14.3 तरंगों के प्रकार कमपन की दिशा के आधार पर हम जानते हैं कि जब तरंग संचरण होता है तो माध्यम के कणों का इस्थानांतरण नहीं होता अपितु वह अपनी मूल इस्थिती के सापेक्ष कमपन या दोलन करते हैं तरंग संचरण की दिशा के सापेक्ष माध्यम की कणों के दोलन की दिशा के आधार पर तरंग दो प्रकार की होते हैं पहला अनुदेर्दे तरंग लॉंगी ट्यूडिनल वेवस दूसरा अनुप्रस्थ तरंग ट्रांसवर्स वेवस क्रिया कला पाँच अ अलुदेर्दे तरंगों का बनना पहला एक स्लिंकी स्प्रिंग नुमा प्लास्टिक लें दूसरा स्लिंकी के दोनों सिरे को पकड़ कर आगे पीछे बारी बारी से खीचे और धक्का दें तीसरा अब स्लिंकी पर निशान लगा दें और उक्त क्रिया को पुनह दोहराएं और इसे ध्यान पुर्वक देखें चित्र क्रमाग साथ स्लिंकी में अनुदेर्दे तरंगों का बनना यहां सी संपिडन आर विरलन को दर्शाता है बच्चों देखिए मेरे पास प्लास्टिक की यह स्प्रिंग है और इस स्प्रिंग की साथा से हम अनुदेर्द तरंग को समझने का प्रयास करेंगे इसके लिए हम इस स्प्रिंग को इस तरीके से फिला देते हैं और उसके बाद मैं अपने दाहिने हाथ से इसे धक्का देती हूँ देखिए हमें जो कमपन प्राप्थ हो रहा है वो कमपन सघन और विरल रूप में एक सीरे से दूसरे सीरे की तरफ जा रहा है ये जो तरंगे हमें इस क्रिया में प्राप्थ हो रही है उन्हें ही हम अनुदैर्द तरंगे कहते हैं इस क्रिया कलाप में आपने देखा कि आगे पीछे धक्का देने और खीचने पर स्लिंकी में लगा चिन भी विस्थापन के संचरण के समानांतर दिशा में गती करता है इस प्रकार की तरंगें अनुदैर्दे तरंगें कहलाती है अर्थात वे तरंगें जिसमें माध्यम के कणों का कमपन दोलन तरंग संचरण की दिशा के समानांतर होता है उन्हें अनुदैर्द्रे तरंगे कहते हैं द्वनी तरंगों का संचरन भी इसी प्रकार होता है आताहा द्वनी तरंगे भी अनुदैर्द्रे तरंगे हैं